स्वागत है दोस्तों मेरे आपके यू, इस यूट्यूब चैनल पे, ठीक है। आज मैं लाया हूँ rcc के जो क्वेश्चन जो है पहले चैप्टर का है उसका क्वेश्चन मैं लेकर आया हूँ। तो देखता हूँ कि पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, if the stress in each cross section of pillar is the just equal to its working stress it form is called, ठीक है। Form of equal stress, form of equal strength, form of equal section या फिर नन ऑफ दिस, ठीक है। पूछ रहा है कि अगर हमारा क्या है क्रॉस सेक्शन का पिलर का just equal to working stress तो फॉर्म कौन सा उसका होगा, ठीक है। तो क्या बोलेंगे उसको हम लोग जस्ट, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा फॉर्म ऑफ इक्वल स्ट्रेंथ हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, in the limit state approach spacing of main reinforcement control. हम जो है लिमिट स्टेट स्टेट मेथड में हम लोग बोल रहा है कि हम स्पेसिंग क्यों देते हैं, क्या कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे हमारा जो होता है वो क्रैकिंग के लिए होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, कह रहा है कि एज पर आई एस, ठीक है, the normal concrete cover for moderate expose should not less than, ठीक है। मॉडरेट के लिए पूछ रहा है, मॉडरेट एक्सपोजर के लिए है तो कितना होता है इसका, तो इसका जो होगा तीस होगा। हम आपको आगे एक चार्ट भी दिखाते हैं, ठीक है। तो यहाँ टेबल में देखेंगे कि हमारा कंक्रीट जो है हमारा एक्सपोजर कंडीशन होता है, माइल्ड होता है, मॉडरेट होता है, सीवियर होता है, वेरी सीवियर होता है, एक्सट्रीम होता है। तो मॉडरेट के लिए पूछा हुआ था हमारा क्या तीस एम है। वही अगर ग्रेड ऑफ कंक्रीट के देखेंगे तो बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस और चालीस का यहाँ पर होता है मिनिमम ग्रेड ऑफ कंक्रीट, तो इसको याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, <clears throat> लिख रहा है in bending maximum strain in concrete at the outer most fibre is taken. Outer most हमारा जो फाइबर होता है, ठीक है, उस पर हमारा कंक्रीट होगा कितना होता है स्ट्रेंथ, तो यहाँ पर हमारा कितना zero point zero zero three five होता है, मतलब राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा सी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, how does an increase in pitch of the roof roof affect the amount of load that can be placed on it, ठीक है। तो अगर हम क्या कर रहे हैं, पिच अगर इंक्रीज कर रहे हैं, रूफ ट्रस की बात कर रही है, रूफ की बात कर रही है, तो क्या होगा हमारा <clears throat> लोड क्या होगा हमारा, तो ये लोड हमारा जो होता है डिक्रीज करता है, कम होता है, ठीक है। आगे दिखाते हैं आपको, यहाँ पर देख रहे हैं कि हमारा क्या है, ये रूफ का ऐसे बनाया गया है और ये हमारा पीच होता है, यहाँ पर पीच दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो जैसे जैसे पीच का हम एंगल बढ़ाएंगे तो क्या होगा हमारा लोड कैरिंग कैपेसिटी हमारी कम होती जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, कह रहा है which of the following statement is true, कौन सा स्टेटमेंट हमारा क्या है, ट्रू है, ठीक है। Most of the load applied to a building are environmental load, most of the load are dead followed by the live load, ठीक है। तो हमारा जो बिल्डिंग जो होता है, ठीक है, इसमें पूछ रहा है कि हमारा करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा होगा, ठीक है।
तो जनरली हम जो डिजाइन करते हैं लोड हमारा क्या होता है, पहले तो हमारा डेड लोड होता है, उसके बाद से फिर हमारा लाइव लोड होता है, ठीक है। इन्वायरमेंटल लोड के लिए तो होता है, ठीक है, इन्वायरमेंटल मतलब विंड की बात करेंगे हम, ठीक है, लेकिन इन्वायरमेंटल हमारा बहुत माइनर होता है, बड़े बड़े बिल्डिंग जब होती हैं उसको हम डिजाइन करें, लेकिन जनरल बिल्डिंग की बात करेंगे तो होता नहीं है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा हमारा, वो ओनली बी होगा इसका, छठवें का, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, when not specify the volume of steel RCC work is taken as, ठीक है, हमारा जो है पूछ रहा है कि कौन सा हमारा स्पेसिफाइव नहीं है वॉल्यूम ऑफ कंक्रीट, ठीक है, के रिस्पेक्ट में हमारा वॉल्यूम ऑफ स्टील, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे एक से six percent R C C volume, two से four six R C C volume, या फिर four to six R C C volume, zero point six two one R C C volume. तो यहाँ पर देखेंगे एक चार्ट हमारा है, यहाँ पर देखेंगे वॉल्यूम ऑफ रेनफोर्समेंट हमारा स्लैब के लिए कितना होता है, जीरो पॉइंट वन से वन परसेंट होता है। कंक्रीट वॉल्यूम कॉलम के लिए होता है zero point eight to six percent concrete volume, और बीम के लिए one to two percent concrete volume होता है। फाउंडेशन के लिए zero point five to eight percent of concrete volume होता है, ठीक है। तो यहाँ पर वॉल्यूम के ऊपर कंपेयर किया गया था, इसमें से पूछ रहा है कि हमारा कौन सा नहीं है, ठीक है। तो देखेंगे तो ये कौन सा हमारा नहीं होता है, वो हमारा जो है सातवां है, सातवां नहीं होता है। तो राइट आंसर से क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, in design of RCC structure the tensile strength of concrete is taken as. तो टेंसाइल स्ट्रेंथ हम निकालना होता है तो कैसे निकालते हैं, zero point seven root F C K करते हैं, ठीक है। तो इसमें कुछ दिया नहीं, जब ग्रेड ही नहीं दिया तो क्या होगा, राइट आंसर क्या हो जाएगा, नाइन ऑफ तीस हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, pick up the correct statement from the following, ठीक है। करेक्ट स्टेटमेंट हमारा क्या करना है, चूज करना है, कौन कौन सा। पहला पॉइंट है construction joint in column are provided a few centimetre below the junction of beam, ठीक है। अगर हमारा जंक्शन है, ठीक है, बीम का, तो ऐसा नहीं कि हम जंक्शन पर ही ज्वाइन करते हैं, थोड़ा सा नीचे बोलना है। राइट आंसर ये भी है, ओके सही है हमारा। Construction joint in column are provided at the bottom hinging, ये भी सही है। Construction joint in beam and slab are provided within the middle third, ये भी सही है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, डी है। राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ऑल आर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, <clears throat> why are steel reinforcing rod used in concrete beam? To make it carry compression, to make it carry tension, to make a carry compression as well tension, या फिर नॉन ऑफ this. हमको पता है कि कंक्रीट हमारा क्या होता है, टेंशन में वीक होता है, तो हम लोग वहाँ पर क्या प्रोवाइड करते हैं, हम लोग टेंशन में हम लोग रेनफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं। तो राइट हमारा आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, ठीक है। कह रहा है कि if D and N are the effective depth and if depth of the natural axis respectively the single reinforcement, lever arm हमारा क्या होगा, ठीक है। तो लीवर आर्म बराबर हमारा क्या होता है, D minus N by three होता है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट देखते हैं, building code require the partition load, load to be considered even without partition if live load is less than, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन आता है तो हमको डायरेक्ट हमको क्या करना है, रटना पड़ेगा, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होता है क्या होता है, अस्सी पी सी एफ होता है, ठीक है। आगे देखते हैं, a major beam in a building structure is known as a girder, a floor beam या फिर मेन बीम या फिर ऑल ऑफ करेक्ट ऑप्शन, ठीक है। तो ये हमारा जो होता है ऑल ऑफ करेक्ट आंसर होगा, सभी हमारे क्या हो सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है M twenty five grade concrete is use for, हमारा M twenty sorry M fifteen पंद्रह जो हमारा ग्रेड है, ठीक है, किसके लिए यूज करते हैं, डैम के लिए, फाउंडेशन के लिए, rcc या फिर मास कंक्रीटिंग वर्क के लिए। तो जनरली हम ये पंद्रह करते हैं फाउंडेशन के लिए बनाते हैं। अगर और हम बात कर देते हैं एम टेन, तो एम टेन हमारा जो होता है जब फुटिंग बनाना होता है तो उसके लिए नीचे स्टेबल एक स्ट्रक्चर देते हैं जिसको बेडिंग बोलते हैं, तो हम उसको एम टेन का देते हैं, ठीक है। rcc स्ट्रक्चर जो होता है हमारा वो एम ट्वेंटी से ही हम लोग देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, a precast pile generally used is circular, square या फिर octagonal, square with corner chamfered, ठीक है। तो इसका जो होता है प्रीकास्ट पाइल जो हमारा होता है स्क्वायर के साथ साथ हमारा कॉर्नर में क्या होता है, चैम्फर्ड भी होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, a target mean strength of M twenty grade concrete is twenty seven, what is the value of standard deviation. तो हमको पता है कि हमारा टारगेट मीन स्ट्रेंथ क्या होता है, <clears throat> हमारा एफ एम बराबर होता है F C K plus one point six five और सिग्मा, सिग्मा मतलब स्टैंडर्ड डिविएशन। तो इसका टारगेट मीन स्ट्रेंथ हमारा ट्वेंटी सेवन दिया है, एफ सी के का वैल्यू बीस दिया है और one point six seven, six five होता है, सिग्मा का वैल्यू चाहिए तो सॉल्व करेंगे तो इसका जो वैल्यू आता है four point two four answer आता है, राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, <clears throat> नेक्स्ट देखते हैं क्या है हमारा, rcc was developed as first use. rcc जो है किसने इसको सबसे पहले किया था, ठीक है, डेवलप किया था वो पूछ रहा है, तो देखते हैं यहाँ पर। तो इसका जो राइट आंसर होता है, ठीक है, वो होता है हमारा सी होगा, फ्रांसिकोस कोगनेट होते हैं, ठीक है। बाकी लोगों का भी देख लेते हैं कि किसने क्या किया था, <clears throat> आगे लिखा हुआ है तो देखेंगे जोसेफ मोनियर, इन्होंने ये नो फेरो सीमेंट का इन्होंने आविष्कार किया था। जॉन स्मेटन ने किया था, ये किसका, इसको हम लोग बोलते हैं father of civil engineering consider करते हैं। और कोग्नेट को हम लोग क्या फ्रेंच इंडस्ट्रियलिस्ट थे, इन्होंने ही कंक्रीट रेनफोर्समेंट का आविष्कार किया था। जोसेफ एस्पिडिन का हम लोग को पता है कि इन्होंने पोर्टलैंड सीमेंट का आविष्कार किया था, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, If how many type of RCC be classify, ये रेनफोर्स जो है हमारा जो स्ट्रक्चर है उसको पूछ रहा है कितने कैटेगरी में डिवाइड किया गया, तो ये हमारा होता है दो होता है, ठीक है। कौन कौन से होते हैं आगे देखिए लिखा हुआ है, ठीक है, आगे नहीं लिखा हुआ, ठीक है, कोई बात नहीं। तो ये जो होता है हमारा ये दो होता है, एक प्री कॉस्ट कंक्रीट होता है, एक हमारा कॉस्ट इन साइट होता है, दो तरह के ही हमारे कंक्रीट होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, Which of the following structure load are not applied commonly in the building? Dead load, rain load, live load, environmental load. तो हम लोगों ने रेन लोड कभी डिजाइन नहीं, कहाँ कंसीडर करते हैं, नहीं, इसको हम लोग नहीं करते हैं, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, बी होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, a surface structure has small thickness, large thickness, moderate thickness, arbitrary thickness, ठीक है। तो सरफेस जो हमारे स्ट्रक्चर होते हैं वो हमारा जो होता है <clears throat> स्मॉल थिकनेस होता है, स्मॉल थिकनेस होता है। सरफेस स्ट्रक्चर किसको बोलते हैं आगे हम दिखाते हैं। सरफेस स्ट्रक्चर जो होता है हमारा, जैसे मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर हो गया या फिर हमारा प्लेट स्ट्रक्चर हो गया, सेल स्ट्रक्चर हो गया, पतला हम लोग बनाते हैं तो ये हमारे क्या होते हैं, सरफेस स्ट्रक्चर हो जाता है, ठीक है। <clears throat> In the method use to establish the magnitude of live load what is the reference time period, ठीक है। इस तरह के जब क्वेश्चन होते हैं ना तो हमको रटना पड़ेगा, ठीक है। तो इसका जो होता है रेफरेंस टाइम पीरियड हमारा जो होता है वो हम लिए हुए रहते हैं पचास साल का लिए रहते हैं, फिफ्टीन ईयर का लिए रहते हैं, ठीक है। <clears throat> यहाँ पर देखिए कोड के हिसाब से यहाँ पर भी लिखा हुआ है, कोड के हिसाब से। नेक्स्ट देखिए, the net area of round bar to resist the tension is area of cross section at mid section, root of thread या फिर difference of mild mid section and root of the thread या फिर नॉन ऑफ द this होता है, ठीक है। तो नेट जो हमारा टेंसाइल जो होता है वो हमारा क्या होता है, जैसे कि हम लोग जब बोल्ट बनाते हैं, ठीक है, तो इसमें हम लोग थ्रेड कर देते हैं, उसी थ्रेड पर हम लोग क्या करते हैं, टेंसाइल हमारा क्या होता है, रजिस्ट करता है, तो उसी को हम लोग बोलते हैं रूट ऑफ थ्रेड बोलते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा हमारा, बी हो जाएगा, ठीक है। इसका आगे देखते हैं, फिगर ही बना के यहाँ पर दिखाया गया है कि किसको क्या बोलते हैं और ये क्या चीज़ें होती हैं, ठीक है। आगे देखेंगे, which of the following is the true regarding the stress strain curve of concrete. तो हमारा जो है स्ट्रेस और स्ट्रेन कर्व जो होता है, कौन सा हमारा स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट है। तो देखेंगे, पूछ रहा है कि straight, straight line up to the failure, जी नहीं, hydraulic up to the zero point two two strain value and then straight line up to failure, ठीक है। अब ये भी हमारा हाइपरबोलिक तो होता नहीं है। सी देखेंगे high parabolic up to zero point two strain value and then straight line of the failure. तो इसका जो आंसर होगा क्या होगा, C is the right answer, ठीक है। ये आगे दिखा देते हैं इसका ग्राफ कैसे बना हुआ है, देखते हैं जीरो पॉइंट टू टू तक तक क्या है हमारा, क्या है पैराबोलिक है, उसके बाद से लीनियर जाता है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट देखते हैं, which of the following grade ordinary concrete is not use. कौन सा हमारा जो है ऑर्डिनरी ग्रेड कंक्रीट हमारा नॉट यूज किया जाएगा, ठीक है। तो हमारा और जो ऑर्डिनरी ग्रेड कंक्रीट में जो हमारा आते हैं वैल्यू कौन कौन से आते हैं, ठीक है, आगे हम दिखा देते हैं इसका। लेकिन यहाँ पर देखिए ऑर्डिनरी जो हमारा कंक्रीट जो है यहाँ पर जो अमेंडमेंट हुआ था 2013 में, वहाँ पर तीन है, दस और पंद्रह और बीस हमारा ऑर्डिनरी में होते हैं, बाकी पच्चीस से साठ तक हमारा स्टैंडर्ड और पैंसठ से हंड्रेड तक हमारा हाई स्ट्रेंथ कंक्रीट होता है, ठीक है। तो ऑप्शन में देखिए कौन सा हमारा ऑर्डिनरी कंक्रीट है, तो एम टेन है, एम टेन भी है और एम ट्वेंटी है, लेकिन नॉट पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे चालीस भी है और पच्चीस भी क्या है हमारा नहीं है, ठीक है। तो इन दोनों में से कोई एक आंसर हो सकता है, ठीक है। अगर बुक की बात करेंगे हम तो बुक वाले एम ट्वेंटी फोर्टी को ही माने हुए हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, Rise of jack arch is kept about, ठीक है। दिखा देते हैं कि राइज हमारा जैक होता क्या है पहले जैक ऑफ आर्च में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर की हम बात करेंगे तो ये सी होता है, one fourth to one eight of span होता है, ठीक है। देखेंगे फिगर यहाँ पर, ठीक है, यही हमारा क्या होता है, जैक होता है आर्च का, ठीक है। कोई बिल्डिंग है स्लैब के नीचे हम लोग आर्च टाइप प्रोवाइड कर देते हैं ब्रिक वर्क का, वही हमारा होता है। इसके कोड के अकॉर्डिंग देखेंगे one six two one eight span हमारा होता है, ठीक है। तो ये हमारे क्या थे rcc के क्वेश्चन थे, ज़्यादा ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन थे, काफ़ी इजी इजी क्वेश्चन थे, इसको प्रैक्टिस करें, ठीक है। कल मैं फिर आप लोगों को ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन और लेके आऊँगा, ठीक है। अच्छा लगे हमारे चैनल को ज़रूर शेयर करें, अपने दोस्तों के साथ इसको जोड़ें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बेटा थैंक यू।